हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में देखेंगे equivalent fraction यानी samtulya bhinn. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यूपी पुलिस की परीक्षा में भी एक क्वेश्चन आया था अभी हाल ही में। कहने के लिए बेसिक है, लेकिन ये बहुत से एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं, जैसे सीटेट हो गया, बीएड हो गया, आपका पुलिस भर्ती परीक्षा हो गया, या यहाँ तक यूपीएससी की परीक्षाओं में इससे रिलेटेड क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ लिए जाते हैं और लोग गड़बड़ कर जाते हैं। है बहुत छोटा चीज। होता क्या है, एक bhinn होती है यानी fraction, उसमें <coughs> एक किसी निश्चित संख्या से या तो हम गुणा कर दें अंश और हर दोनों में, या तो भाग कर दें, फिर एक नई bhinn बन जाती है और वही bhinn आपकी equivalent fraction यानी samtulya bhinn कहलाती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देख रहे हैं तीन बटा ग्यारह ना, तो तीन बटा ग्यारह की हम samtulya bhinn बना सकते हैं, बहुत सारी बना सकते हैं। कैसे? जैसे मैंने लिखा तीन बटा ग्यारह, अगर इसमें ऊपर मैंने दो से गुणा कर दिया, नीचे भी दो से गुणा कर दिया, तो ऊपर छह नीचे हो गया बाईस। ये क्या है? ये तीन बटा ग्यारह यानी थ्री अपान इलेवन की equivalent fraction है सिक्स अपान ट्वेंटी टू। क्यों? क्योंकि मैंने न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों को टू से मल्टीपल किया है, दो से गुणा किया है ना। जरूरी नहीं कि सिर्फ दो से ही करें, हम किसी भी नंबर से कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक कि गुणा नहीं, हम भाग भी कर सकते हैं, वो भी मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा, ठीक है भैया। जैसे तीन बटा ग्यारह है ना, इसको अगर मैं सात से गुणा कर दिया, नीचे ऊपर दोनों में सात से गुणा कर दिया, तो ये थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, इलेवन सेवन जा seventy seven, so twenty one upon seventy seven is equivalent fraction of three upon seven. सभी को समझ में आ रहा है? अगर यही प्रक्रिया हम भाग के रूप में करें तब भी बात वही होती है। तो फिलहाल पहले एक दो क्वेश्चन आप बता दो जरा कोशिश करके, फिर मैं बताता हूं। चलिए बताइए। बहुत अच्छा, ठीक है। तीन बटा ये नौ बटा ग्यारह तो किसी तरीके से नहीं हो सकता क्योंकि इलेवन सेम टू सेम नहीं उतर सकता है। ये थ्री से मल्टीपल हुआ होगा तो नाइन हो गया, थ्री से हुआ होगा तो थर्टी थ्री हो गया, ठीक है। नाइन से मल्टीपल होने पर ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, बट नाइन से ये होगा तो नाइन्टी नाइन हो जाएगा, बट ये है नहीं तो ये भी गलत है और ये तो वैसे ही गलत है। अगला बताओ, कह रहा है इसमें thirty eight upon thirty two का जो equivalent fraction है वो कौन सा है जो नहीं है? है नहीं पूछ रहा, नहीं है पूछ रहा है, नहीं कहाँ पूछ रहा भाई, है ही पूछ रहा है। अच्छा नहीं है वाला मेरे खोपड़ी में बसा है क्योंकि आगे है ऐसा, आगे सवाल ऐसा है ना, नहीं है वाला, ठीक है कोई बात नहीं। चलो आइए जरा कोशिश करो और देखो इनको डिवाइड कर करके क्या ऐसा कुछ इनका रिलेशन मिल रहा है कहीं? हाँ? है। अगर इनको आप देखोगे तो थर्टी थ्री कभी भी किसी भी केस में पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। भाग भी करोगे अगर आप bhinn को किसी निश्चित संख्या से तब भी वो बढ़ता है, घटता नहीं है, ठीक है। अभी दिखा दूंगा वो भी। तो ये पांच से गुणा हुआ पांच अठे चालीस, पांच तीन पंद्रह चार उन्नीस, ठीक है। नीचे पांच से गुणा हुआ पांच दूना दस, पांच तीन पंद्रह और एक सोलह होगा, एक सौ साठ होगा, यहाँ पे एक सौ तीस है, सो ये गलत है। और ये thirty eight upon thirty six कभी भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि thirty eight same to same उतर गया और नीचे का नंबर बढ़ गया, ऐसा संभव नहीं है, तो यही वाला सही है। सही क्यों है?
आ, देखो ये चार बार लगभग गया है। गया कि नहीं? ना, तीन दूना छह, तीन त्रिका नौ, तीन बार गया। क्यों? क्योंकि अड़तीस को अगर आप तीन से गुणा करोगे तो थ्री एट जा, आप देख लो थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और थ्री थ्री जा नाइन नाइन में टू एड करोगे इलेवन, वन वन फोर आएगा। और जब थर्टी टू को मेरे भाई आप थ्री से मल्टीपल करोगे तो ये नाइन्टी सिक्स भी आ जाएगा, ठीक है? तो सो आपका ये आंसर करेक्ट था, क्योंकि न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों को थ्री से मल्टीपल किया गया है। अगला बताओ, इसमें तीन ऑप्शन जो है वो समतुल्य भिन्न हैं बट एक नहीं है। जरा बताओ, कोशिश करो एक बार। वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चे, ऐसे ही कोशिश करते रहो, बस सिर्फ़ ट्राई करते रहो। देखो कैसे, equivalent fraction नहीं है, तो पहला वाला है 52 लिखा है और ये 13 है, इनका रिलेशन क्या है भैया? इनका संबंध ये है कि इसका चार गुना है, इसका मतलब नीचे वाला नंबर भी चार गुना होना चाहिए। 50 को चार से गुणा करोगे हो जाएगा 200, ठीक है, ये तो सही है, ये भी equivalent fraction है, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब की बार हमें वो निकालना है जो नहीं है, जो है उसको नहीं खोजना है। अगला देखो 91 है, 13 से 91 आ गया, इसका मतलब सेवन टाइम मल्टीपल हुआ है। 13 सेवन जा 91 होता है, अगर सेवन टाइम मल्टीपल ऊपर हुआ है तो नीचे भी सेवन टाइम मल्टीपल होना चाहिए। तो अरे बाबा ये 350 होगा जो कि है, सो ये भी equivalent fraction ही है। हमें निकालना है कौन नहीं है, मतलब हमें दिख रहा है सब चोर हैं, पूछा गया इसमें चोर कौन नहीं है, पकड़ो भाई ईमानदार कौन है। देखो ईमानदार खोजना मुश्किल होता है, चोर खोजना आसान होता है। देखो इसमें 65 हो गया, यानी फाइव टाइम मल्टीपल हुआ होगा, थर्टीन फाइव जा ही होता है सिक्सटी फाइव, फाइव टाइम नीचे मल्टीपल होगा ट्वेंटी फाइव एंड ज़ीरो आ जाएगा, सो ये भी वही है। अब इसको आंख बंद करके लगा दो, यही नहीं है। अरे दादा काहे को नहीं, क्योंकि वन थ्री है, वन थ्री ज़ीरो है, टेन टाइम मल्टीपल हुआ, दस से गुणा हुआ तो एक सौ तीस हो गया, नीचे दस से होगा तो पाँच सौ होगा, जो कि चार सौ नब्बे है, चार सौ की क्या कर लिया, कटौती किया है, सो वो गलत। अगला बताओ, कह रहा है इसमें कौन equivalent fraction है, जरा कोशिश कर लो भैया प्यार से, टाइम है अभी पढ़ने का, है? चलो hundred upon one five zero, कह रहा samtulya bhinn है। भाई साहब इनका एक एक जीरो अगर हम गायब कर दें तो ये बन तो रहा है लेकिन थोड़ा धोखा कर दे रहा है, अगर ऊपर दस होता तो बन जाता, इनका एक एक जीरो गायब कर दें तो ये बन रहा है, मतलब हम दस से क्या किए, डिवाइड कर दिए, सही है, कोई दिक्कत नहीं। अगर इनको दोनों को दस से गुणा कर देंगे तो फिर वो आ जाएगा, ये equivalent fraction था, अगर वो था तो बाकी कोई नहीं होगा क्योंकि उसका इलाका है, है ना। अगला ये सवाल आप खुद से बताओगे, ठीक है। एक बात याद रखना, जिनको सीरियस सीखना है ये वीडियो सिर्फ उन्हीं के लिए है, जिनको कहना है मुझे लाइव देखना, लाइव देखना, मुझे चैटिंग करना है, मस्ती करना है, मजा आता है लाइव में ना, उनको मैं ब्लॉक करता हूँ, खोज खोज के ब्लॉक करता हूँ। मेरी निगाहें आजकल उन्हीं को खोज रही, सुबह उठता हूँ बिना पानी पिए मैं उन्हीं को खोजता हूँ, किसको ब्लॉक करना है, क्योंकि वो बिल्कुल अति कर दिए हैं, पढ़ाने नहीं देते हैं, सिर्फ बतलाते हैं। तो लाइव अगर चलेगा भी तो किसी का नाम नहीं बोलूंगा, सिर्फ पढ़ना है तो आओ और ना भाग जाओ यहाँ से। तो जिनको सीखना है उनका दिल से स्वागत है, आइए सीखिए, कुछ भी नहीं आ रहा कमेंट करिए, हम बताएंगे। अगर फिर भी आपको नहीं रिप्लाई मिल रहा, नीचे नंबर चला उस पर संपर्क करिए। गणित सिखाने की पूरी गारंटी है, बुड्ढों को भी सिखाएंगे गणित, वही टारगेट है, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।
और अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए मुझे बता दीजिएगा, नहीं बताओगे तो हम अपने मन से ले आएँगे, ठीक है? तो बताना ज़रूर।